नमस्कार, आप देख रहे हैं khabar media. दोस्तों, आपको बता दें कि साल 2020 में अगर कोई सबसे ज़्यादा चर्चा में रहा तो वो थे पहले नंबर पे सुशांत सिंह राजपूत। उनको पूरी दुनिया में बहुत ज़्यादा सर्च किया गया गूगल पर। और वहीं दूसरे नंबर पर दोस्तों सुशांत सिंह राजपूत की गर्लफ्रेंड रिया चक्रवर्ती रहीं। जी हां, आपको बता दें कि रिया चक्रवर्ती सुशांत सिंह राजपूत के साथ हुई घटना के बाद अचानक से ही इतना ज़्यादा पॉपुलर हो गई कि इनकी दोस्तों उपलब्धि के कारण, इनकी पॉपुलैरिटी के कारण अब इनके ऊपर एक फिल्म बनने वाली है। जी हाँ, आप सभी सोच रहे होंगे कि अगर रिया चक्रवर्ती के ऊपर फिल्म बने तो आखिर उसे देखेगा कौन, क्योंकि सुशांत सिंह राजपूत की शायद यही कातिल हैं, ऐसा आरोप लगाया है और बहुत सारे लोग तो अभी भी यही मानते होंगे। लेकिन यकीन मानिए ये खबर बिल्कुल सच्ची है, बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही काम की खबर है। बता दें सुशांत की पूर्व गर्लफ्रेंड रिया चक्रवर्ती की ज़िंदगी पर बनने जा रही है फिल्म। यह बेहद खूबसूरत अभिनेत्री निभाने वाली है रिया का किरदार। दोस्तों, हाल ही में कुछ घटनाओं को लेकर बॉलीवुड काफ़ी चर्चित रहा। हालांकि इन चर्चाओं के कारण बॉलीवुड की साख को काफ़ी धक्का भी पहुंचा। बॉलीवुड से जुड़े कई लोग तो यहां तक कह रहे हैं कि कुछ लोग अपने फ़ायदे के लिए ये सब कर रहे हैं। हालांकि दावों में कितनी सच्चाई है ये तो आने वाले कुछ समय में ही पता चल पाएगा, लेकिन फिलहाल सुशांत केस में एक के बाद एक कई महत्वपूर्ण घटनाओं ने देश के लोगों को ध्यान बॉलीवुड की ओर पूरी तरह से खींचा है। जी हाँ, इन सब में ही हम सभी को देखने को मिल रहा है कि अभिनेत्री रिया चक्रवर्ती ऐसा नाम है जिसका नाम इस केस में सबसे ज़्यादा जोर शोर से उछाला गया, घसीटा गया। हालांकि इन चर्चाओं ने रिया को आर्थिक रूप से भी काफ़ी कमज़ोर कर दिया। अब बॉलीवुड के एक और बड़ी खबर सामने आ रही है। अगर खबर पक्की निकलती है तो यकीन मानिए कि रिया की ज़िंदगी को लेकर एक बड़ी फिल्म का ऐलान किया जा सकता है। जी हाँ, वैसे तो कई फिल्म मेकर इस बारे में रिया से बात कर रहे हैं और उनके जीवन पर फिल्म दिखाने को लेकर उनकी सहमति लेने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि मेकर जानते हैं कि ये ऐसा विषय है जिस पर अगर फिल्म बनाई जाए तो फिल्म काफ़ी अच्छी कमाई कर सकती है। इसलिए कई फिल्म मेकर इस लाइन में भी लगे हुए हैं। अगर सब कुछ सही रहता है तो बता दें कि जल्द ही एक बड़े बैनर के तहत यह फिल्म शुरू की जा सकती है। खबर के अनुसार अभिनेत्री श्रेया शुक्ला इस फिल्म में अभिनेत्री रिया का किरदार निभा सकती हैं। वैसे जानकार मानते हैं कि इस फिल्म को लेकर एक रिस्क भी है, क्योंकि इस मामले में काफ़ी हो हल्ला मच चुका है। अब कहीं इस फिल्म की कहानी को लेकर भी ऐसा ना हो और कहीं ऐसा ना हो कि सुशांत सिंह राजपूत के फैंस इस फिल्म के आने के बाद पूरी तरह से पागल हो जाएं। और इसी वजह से दोस्तों काफ़ी सारे डायरेक्टर इस फिल्म को लेकर काफ़ी डर। लेकिन रिया चक्रवर्ती के साथ इस साल जिस तरह की जायती हुई है, इस साल जिस तरह से उनको परेशान किया गया है, क्योंकि हम सभी ने देखा कि सीबीआई ने रिया चक्रवर्ती की जिस तरह से जाँच की, इस केस के बाद रिया चक्रवर्ती पूरी तरह से निर्दोष साबित हुई हैं। कुल मिलाकर के अगर रिया चक्रवर्ती रियल में निर्दोष हुई हैं तो आप खुद सोचिए कि रिया चक्रवर्ती के साथ कितनी परेशानी हुई होगी जब कोई निर्दोष रहा होगा और उसके बावजूद भी उसको इतना ज़्यादा इंक्वायरी की गई, उसके साथ पूछा गया, उसका नाम मीडिया में उछाला गया, लोग उससे नफरत करने लग गए। कुल मिलाकर के अगर किसी निर्दोष व्यक्ति के साथ इतना सब कुछ होए तो शायद निर्दोष व्यक्ति तो जीने की आस भी खो दे, लेकिन रिया चक्रवर्ती रियल में काफ़ी ब्रेव हैं, जिसकी वजह से वो आज तक अपनी इस लड़ाई में शामिल हैं और वो लड़ाई भी कर रही हैं। तो इसी वजह से रिया चक्रवर्ती के ऊपर अब ये फिल्म बनाने की कोशिश की जा रही है। फिलहाल देखना है कि फिल्म अगर बनती है तो कैसा रिस्पॉन्स मिलता है, दर्शक उसको प्यार देते हैं या फिर रिया चक्रवर्ती से अपना गुस्सा निकालेंगे। खैर, आप हमें कमेंट करके बताइए कि अगर इस तरह की फिल्म आती है तो आप देखना पसंद करेंगे या फिर नहीं। साथ ही इस वीडियो को लाइक करके शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।